नमस्कार, आप देख रहे हैं we Time News. आइए देखते हैं जगदलपुर की खबरें।
बस्तर की बहुप्रतीक्षित मांग आखिरकार मंगलवार को पूरी हो गई, जब दिल्ली से जगदलपुर हवाई सेवा से जुड़ गई। अलायंस एयर की फ्लाइट दिल्ली से शुरू होकर जबलपुर होते जगदलपुर सुबह साढ़े ग्यारह बजे लैंड किया। विमान के आगमन पर मां दंतेश्वरी एयरपोर्ट पर उसका वाटर केनन से स्वागत किया गया। कार्यक्रम में विधायक किरण देव ने प्रधानमंत्री विमानन मंत्रालय, मुख्यमंत्री का आभार व्यक्त करते हुए दिल्ली के लिए सीधी सेवा के लिए बस्तर वासियों को बधाई दी। उन्होंने इसके लिए जिला प्रशासन के प्रयासों की सराहना की। बस्तर के लिए ऐतिहासिक लम्हा जब शहर से दिल्ली के लिए फ्लाइट आज रवाना हुई। सप्ताह में दो दिन सोमवार और शुक्रवार को फ्लाइट यहां से ऑपरेट होगी। दिल्ली से सुबह साढ़े सात बजे उड़ान भरेगी। नौ बजकर पचास मिनट को जबलपुर पहुंचेगी। वहां तीस मिनट का स्टॉपेज लेकर दस बजकर पंद्रह मिनट पर जगदलपुर के लिए उड़ान भरकर ग्यारह बजकर पैंतीस मिनट पर जगदलपुर पहुंचेगी। दोपहर बारह बजे फ्लाइट यहां से रवाना होगी। दोपहर एक बजकर पच्चीस मिनट पर जबलपुर पहुंचेगी। वहां से फ्लाइट एक बजकर पचास मिनट पर दिल्ली के लिए उड़ान भरेगी, जो कि दोपहर तीन बजकर पचपन मिनट पर दिल्ली पहुंचेगी। पहले दिन शहर से दिल्ली के लिए उड़ान भरने सत्ताईस यात्रियों ने टिकट बुक करवाई है। इसी विमान से 24 यात्री जगदलपुर पहुंचे। विमान की दिल्ली के लिए सेवा प्रारंभ होने पर कलेक्टर विजय दयाराम के ने विमान सेवा के विस्तार के लिए सभी को बधाई दी। उन्होंने कहा कि नई सरकार के गठन के साथ ही बस्तर में विमान सेवा बढ़ाने का लगातार प्रयास किया गया, जिसमें स्थानीय विधायक देव की भूमिका महत्वपूर्ण रही है। हमारे एयरपोर्ट से इस माह दो विमान सेवा प्रारंभ की जा रही है, जो क्षेत्र के विकास, पर्यटन, व्यापार के लिए लाभप्रद होगा। कार्यक्रम में यात्रियों का स्वागत पुष्प देकर किया, साथ ही यात्रियों ने भी अपना अनुभव को साझा किया। विमान के पायलट, को पायलट, क्रू के सदस्यों के साथ उपस्थित अतिथियों ने केक काटकर कार्यक्रम को सेलिब्रेट किया। ज्ञात हो कि केंद्र सरकार ने उड़ान योजना के तहत बस्तर से यह सेवा शुरू की है। जगदलपुर दिल्ली सेक्टर को रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम में शामिल किया है। आने वाले तीन साल तक बस्तर के यात्री रियायती दर पर इस रूट पर यात्रा कर पाएंगे। लंबे वक्त से बस्तर से दिल्ली की फ्लाइट शुरू करने की मांग की जा रही थी, जो कि अब जाकर पूरी हुई है। बस्तर के लिए यह बड़ी सौगात है। We Time News के लिए जगदलपुर से बास्की ठाकुर की रिपोर्ट।